नमस्कार दोस्तों, RK electronic jharkhand channel में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज की जो टॉपिक है हमारी, दोस्तों आप हमारे टेबल पर आप देख सकते हैं ये पूरा transistor रखा हुआ है, ठीक है। ये दोस्तों हमने कुछ सैंपल आपके सामने रखा हुआ है। तो दोस्तों आज हम transistor के बारे में जानेंगे। तो बहुत सारे नए लोगों के साथ ये दिक्कत होती है। एक भाई का कमेंट भी था, उनका कमेंट के अनुसार मैं ये वीडियो आज आप लोगों के बीच में लेकर आया हूँ कि दोस्तों इसमें जो है transistor टेस्ट करने में बहुत सारे भाइयों के साथ दिक्कत होती है। तो transistor दोस्तों केवल शॉर्टिंग ही नहीं होती है, इसमें से हर तरह का प्रॉब्लम इसमें देखने को मिलता है। तो किसी किसी में दोस्तों फुल शॉर्ट हो जाती है, किसी में हाफ शॉर्टिंग हो जाती है और किसी में बिल्कुल ही शॉर्टिंग नहीं होती, केवल ओपन हो जाती है। तो क्या कंडीशन होता है transistor में, आपको कैसे पता चलेगी कि ये कौन सी transistor हमारी ख़राब है, कौन सी हमारी सही है। तो सबसे पहली बात तो मैं बता देता हूँ कि दोस्तों अभी तक एक भाई का कमेंट भी आया हुआ था कि transistor लगे हुए में कैसे हमें चेक करना है। तो दोस्तों इसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, अगर आपने नहीं देखा है तो जा कर के देख सकते हैं। मैं उसका जो लिंक है सो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, आप जाके देख लेना वहाँ से, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आप देख रहे हैं transistor, ये हमारे सभी के सभी ख़राब हैं, ठीक है। लेकिन इसमें दोस्तों खराबियाँ सब एक तरीके से नहीं हुई है, किसी में कुछ है, किसी में कुछ है। तो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों transistor केवल आपको ये मेटल का ही नहीं मिलेगी, तो कुछ transistor आपको इस तरीके से भी मिल सकती है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि एक केवल इसी में इस तरीके का फॉल्ट होता है। और transistor से रिलेटेड आपको पास जितने भी transistor आएंगे उस सभी में आपको अलग-अलग तरीके का फॉल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसा नहीं कि मतलब आप इसमें जो देख रहे हैं इसको, इसमें इस ट्रांस काली वाली जो transistor होती है इसमें ये फॉल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगी, मिल सकती है, इसमें भी मिल सकती है। सेम प्रॉब्लम आपको यहाँ से भी मिलेगी और उस सेम इसमें भी मिल सकती है। तो यहाँ पर ये तो मेरे पास नया है, ठीक है। और मैंने दो transistor मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, जो कि मेरे पास ये नया transistor है। तो आपको मैं दिखाऊँगा कि इसमें से किस किस तरीके से मेरे पास फॉल्ट आया हुआ है। मैंने इसे खोल के रखा हुआ है और नया transistor को भी मैं आप लोगों के सामने लाइव हम चेक करेंगे और सभी का रीडिंग जो है मैं आप लोगों के सामने रखूँगा। और जब भी आप अपने एम्पलीफायर हो या फिर कोई भी मतलब प्रोडक्ट हो, आप उसे चेक करने के लिए आप आपसे कभी भी, कभी भी ये गलती नहीं होगी अगर आपने इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लिया तो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को देर ना करते हुए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपको एक ही चीज़ बोलना चाहता हूँ कि अगर दोस्तों आपने वीडियो को लाइक नहीं कर दिया है तो जल्दी से आप लोग लाइक कर दीजिए, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। तो चलिए हम इसे अब शुरू करते हैं।
तो शुरू करने से पहले दोस्तों आपको लेना है एक डिजिटल मल्टीमीटर, ठीक है। आपको डिजिटल मल्टीमीटर लेना है। आप अगर आपके पास सुई वाली मीटर है तो भी ठीक है, और नहीं है तो सबसे बेहतरीन दोस्तों मुझे तो यही मीटर लगती है जो कि मैनुअल डिजिटल है। आप इसे फुल डिजिटल नहीं बोल सकते हैं। इसमें अगर हल्का सा भी अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप इसमें फेस कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे चेक करके दिखा देता हूँ। तो आपको करना क्या है कि अपने मीटर को कंटिन्यूटी मोड में सेट करके रख लेना है, जो कि मैंने यहाँ पे जहाँ से हमारी जो बजर की साउंड आती है यहाँ पे मैंने सेट कर लिया है। सेट करने के बाद आप ये इसकी बीप की आवाज़ आप सुन सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब आप इसमें बीप की आवाज़ सुनेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे इसकी रीडिंग जो है बिल्कुल एक ये जीरो में आ जाएगी, एक में आ जाएगी। तो देख सकते हैं जीरो जीरो एक। तो यही इसका सबसे पहला जो फार्मूला है दोस्तों आपको मीटर चेक करने के लिए। आप जब भी आप इसे शॉर्ट करेंगे, कोई भी शॉर्टिंग सामान हो तो आप देखेंगे यहाँ पे तो ये जीरो एक में आकर के रुक जाती है, ठीक है। और अगर आपका डिस्कनेक्ट अगर होगा, अगर ओपन होगी तो आपका इसका जो नंबर है, ये जो रीडिंग है दोस्तों आपको एक का एक ही रहेगी, इधर आपकी रीडिंग आएगी ही नहीं, केवल आपकी लेफ्ट की तरफ आएगी। तो चलिए हम आपको शुरू करके दिखाते हैं। तो मैंने एक पहले ख़राब transistor लिया हुआ है जो कि टू एन सैंतीस तिहत्तर है। तो सबसे पहला दोस्तों इसकी जो ग्राउंड होती है, ये जो आप इसकी पूरे पूरी की पूरी आप बॉडी देख रहे हैं, ये दोस्तों इसकी जो कलेक्टर पिन है, ठीक है, ये हमारी कलेक्टर है। तो चलिए कलेक्टर में हम पहले एन इसकी जो माइनस पॉइंट है, माइनस कोड ये हम लगाते हैं, ठीक है। उसके बाद आप ध्यान देना है यहाँ पे, ये देखिए दोस्तों इसमें हमारी रीडिंग आ रही है दो सौ संतानवे के करीब, ठीक है। और यहाँ पे हमारी पैंतालीस रीडिंग आ रही है। तो दोस्तों इसका रीज़न ये हुआ है कि ऐसा नहीं कि अगर आपका मल्टीमीटर में अगर बीप की साउंड सुनाई दे रही है तभी आपका transistor ख़राब है, ऐसा नहीं है। तो मैं आपको एक शॉर्टिंग transistor मैं पहले देख दिखाता हूँ। चलिए मैं शॉर्टिंग खोज लेता हूँ, इसमें से कौन सी हमारी शॉर्टिंग है। तो ये भी हमारी फुल शॉर्टिंग नहीं है, और इसमें भी हम देख लेते हैं, तो ये भी हमारी फुल शॉर्टिंग नहीं है। चलिए इसके दोनों बेस और एमीटर में हम देख लेते हैं, इसमें भी शॉर्टिंग नहीं है। तो transistor दोस्तों बहुत तरीके से ख़राब होती है। तो यहाँ पे भी शॉर्टिंग नहीं है, इसमें भी नहीं है, देख सकते हैं, देख सकते हैं। तो दोस्तों जब भी आप इसमें बीप के बाद सुनेंगे तो उसमें होगा क्या कि आपका जो transistor है यानी कि डिजिटल मीटर है, यहाँ पे हमारी रीडिंग जो है बिल्कुल जीरो के आसपास यानी कि पाँच से नीचे हो जाएगी। दस से अगर नीचे आपकी रीडिंग रहती है तभी बीप की साउंड आप यहाँ पर सुनाई देगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा शॉर्टिंग transistor है, ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पर जो है शॉर्टिंग, ये देखिए ये फुल्ली शॉर्टिंग है दोस्तों, इसे हम फुल्ली शॉर्टिंग कर सकते हैं। ये transistor आपका एम्पलीफायर में अगर लगेगी तो ये फुल ओवरलोड बताएगी आपका एम्पलीफायर। सीरीज बल्ब में आप इसे चेक करेंगे तो ये फुल शॉर्टिंग बता करके सीरीज बल्ब जो है सौ वाट की बल्ब जो है बिल्कुल फुल ग्लो कर जाएगी, पूरा तेज़ी से जलेगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए फुल बीप की साउंड इसमें सुनाई दे रही है।
ये देखिए तो इसमें दोस्तों बेस टू कलेक्टर और बेस टू एमीटर ये तीनों पॉइंट इसका शॉर्ट हो चुका है, ठीक है। चलिए तो इसमें तो कोई कन्फ्यूजन आपका नहीं है। इस तरीके का प्रॉब्लम जो दोस्तों कोई भी आदमी आसानी से चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर नए लोग भी हैं तो भी इसे बता देंगे ये शॉर्टिंग है। लेकिन कुछ transistor आपको ऐसे चकमा देंगे जो कि बिल्कुल ही वहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि हमारे transistor ख़राब है या सही है। तो देख सकते हैं इस transistor जो है ये भी हमारा सैंतीस तिहत्तर है, देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो देख सकते हैं यहाँ पे इसकी जो रीडिंग है दोस्तों, आपने बहुत सारा वीडियो में आप देखा होगा कि 300 से प्लस अगर रीडिंग आ रही है तो आपका transistor बिल्कुल सही सलामत बता रही है, उसकी रीडिंग 300 से अगर प्लस आ रही है तो बिल्कुल ठीक है। ऐसा आपने बहुत सारी वीडियो में आप आपने सुना भी होगा और बहुत सारे चैनल पे आप देखा भी होगा। लेकिन मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ कि आखिर क्यों बोला जाता है कि 300 प्लस रीडिंग आने पर सही होती है, जबकि ये transistor दोस्तों हमारा बिल्कुल ख़राब है। तो ख़राब कैसे है ये मैं आपको यहाँ पे प्रूफ करके दिखाऊंगा। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे अभी तीन सौ छियासठ के आसपास में, 370 के आसपास में यहाँ पे रीडिंग आ रही है, ठीक है। उसको दूसरी पिन में हम देखते हैं यहाँ पे, तो देख सकते हैं यहाँ पे भी 431 के आसपास में यहाँ रीडिंग आ रही है। अब दोस्तों इसकी जो है ये जो अपने मीटर का जो ब्लैक वायर है इसे दोस्तों हमें अब हम चेंज कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है। ब्लैक की जगह पे हम रेड लगा दिए हैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे भी हमें रीडिंग मिल रही है। तो इसका जो एमीटर है, एमीटर पे रीडिंग नहीं मिल रही है, लेकिन बेस पे रीडिंग मिल रही है, देख सकते हैं। तो ये transistor दोस्तों हमारा ख़राब हो चुका है। अब ख़राब इसलिए है कि हमारा कलेक्टर टू बेस में यहाँ पे रीडिंग मिल रही है, ठीक है, और जबकि एक ही तरफ से मिलना चाहिए, यहाँ पे हमें दोनों तरफ से रीडिंग मिल रही है। अब इसमें अगर आप कांटा वाली मीटर से आप चेक चेक करेंगे तो दो आपकी जो कांटा वाली मीटर होती है वो दोस्तों दोनों तरफ से आपकी कांटा बढ़ने लगेगी, जबकि एक ही तरफ से बढ़ना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो दोनों तरफ से ये, और जबकि इसमें साउंड भी नहीं, बीप की साउंड भी नहीं है, ये शॉर्टिंग भी नहीं है, लेकिन फिर भी ये शॉर्ट दिखाएगी क्योंकि यहाँ पे दोनों तरफ से इसकी रीडिंग यहाँ पे आ रही है, रीडिंग नहीं आनी चाहिए यहाँ पर, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों ये है हमारा कन्फ्यूजन करने वाली transistor, ठीक है। अब दोस्तों इसी तरीके से मैं एक transistor और मेरे पास यहाँ पर है, क्योंकि उसमें इससे भी ज़्यादा कन्फ्यूजन है। तो दोस्तों वीडियो जो है आप लोग शुरू से लेकर के अंत तक ज़रूर देखिएगा, और अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फिर से एक नया transistor लिया हुआ है, और मैं आज वीडियो के अंत में दोस्तों मैं नया transistor भी मैं आपको टेस्ट करके बताऊंगा अभी। तो देख सकते हैं यहाँ पर इसमें भी हमारी लगभग 88 के आसपास में रीडिंग आ रही है और इसमें हमारी नहीं मिल रही है। तो ये भी दोस्तों हमारा शॉर्ट है। ये वाली transistor भी अगर आप यहाँ अगर आपका एम्पलीफायर में लगेगी तो दोस्तों आपका एम्पलीफायर ओवरलोड दिखाएगा। अगर सीरीज बल्ब में आप चेक करेंगे तो सीरीज बल्ब आपकी फुल ग्लो कर जाएगी। चलिए दोस्तों ये भी हमारी ख़राब है। तो इस तरीके से दोस्तों बहुत सारे प्रॉब्लम ऐसे होते हैं कि इसे जांच कर पाना थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है और समझ में नहीं आने लगता है नए लोगों के लिए कि आखिर क्यों ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, कौन सी transistor हमारी सही है, कौन सी हमारी ख़राब है, किसे हम रखें, किसे हम निकाल दें। तो उसी बात को आज हम दूर करने के लिए आप लोगों के बीच में ये सैंपल लेकर के कुछ आया हुआ हूँ। तो यहाँ से देख सकते हैं, इसमें भी दोस्तों हमारा रीडिंग जो है बिल्कुल दो सौ छियानवे के आसपास में है और यहाँ पे रीडिंग बिल्कुल पैंतालीस है दोस्तों। तो ये भी हमारा शॉर्टिंग है, ठीक है। चलिए मैं आपको और दिखाता हूँ। इसमें हमारी रीडिंग नहीं, मतलब कुछ भी कंटिन्यूटी नहीं मिल रही है और यहाँ पे भी हमें 124 के आसपास रीडिंग मिल रही है, जो कि ये गलत रीडिंग है। इस तरीके से रीडिंग आनी नहीं चाहिए। और एक चीज़ और है, कलेक्टर टू एमीटर भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कलेक्टर टू एमीटर हमारी कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। चलिए इसे हम हटा लेते हैं। और एक transistor मेरे पास और है, जो कि इसे भी हम देख लेते हैं इसमें क्या दिक्कत है। तो इसमें भी दोस्तों कलेक्टर में हम लगा चुका हूँ एक प्रोब को और देख सकते हैं यहाँ पे हमें कोई भी रीडिंग नहीं आ रही है। चलिए इसमें भी देख लेते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर। तो बहुत ही आसान है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कलेक्टर टू बेस और कलेक्टर टू एमीटर दोस्तों कोई भी रीडिंग नहीं आ रही। चलिए हम ब्लैक वायर को इसे उल्टा कर लेते हैं और ब्लैक के जगह पे हम रेड लगाएंगे और फिर देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल ओपन हो चुका है। तो दोस्तों आपने transistor शॉर्टिंग सुना होगा, लेकिन ओपन बहुत कम ही सुने होंगे, जो कि ये transistor है, ये भी हमारा सैंतीस तिहत्तर है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये जो है बिल्कुल शॉर्ट हो चुका है, ये देख सकते हैं यहाँ पे। सॉरी, ये शॉर्ट नहीं हुआ, ये बिल्कुल ओपन हो चुका है दोस्तों। बेस टू कलेक्टर और बेस टू एमीटर का जो इसका पिन है ये दोस्तों ओपन हो चुका है। तो अब मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें कुछ भी रीडिंग नहीं आ रही है, जबकि यहाँ पे रीडिंग आनी चाहिए या फिर और अदर transistor जो मैंने यहाँ पे चेक किया है उस तरीके से इसमें भी आनी चाहिए, लेकिन इसमें कोई भी कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है। अगर रिस्पॉन्स नहीं रहेगी तो आपकी मीटर में बिल्कुल ये जो आप एक देख रहे हैं राइट लेफ्ट साइड में, ये दोस्तों राइट साइड में आ जाती, लेकिन यहाँ लेफ्ट के लेफ्ट है, यानी कि तीनों पिन इसका ओपन हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों आपको अब करना क्या है कि अगर ये transistor अगर आप एम्पलीफायर में अगर आप लगा हुआ छोड़ देंगे तो आपका एम्पलीफायर कभी भी शॉर्टिंग नहीं दिखाएगा, कभी भी ओवरलोड नहीं दिखाएगा, लेकिन ये वर्क ही नहीं करेगी, ये कुछ भी नहीं करेगी, ये बिल्कुल फुल्ली डेड है, ठीक है दोस्तों। ये अंदर से डिस्कनेक्ट हो चुका है, सारी पिन जो है बेस टू कलेक्टर और एमीटर जो होता है ये दोस्तों अंदर से डेड हो चुका है, बिल्कुल अंदर से डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो इस तरीके का कन्फ्यूज़न है। तो दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ, ये हमारे पास नया transistor है, देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको एक बार नया transistor टेस्ट करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने ब्लैक को कलेक्टर में लगाया हुआ है और देख सकते हैं यहाँ पे, देखिए यहाँ का इसकी जो रीडिंग है 500 से प्लस रीडिंग आ रही है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं आप। उसके बाद में मैं आपको दिखा देता हूँ बेस टू कलेक्टर और बेस टू एमीटर। चलिए ये हमारा बेस है और यहाँ से ये हमारा एमीटर है। तो देख सकते हैं यहाँ की इसकी जो रीडिंग है बिल्कुल पाँच सौ बहत्तर के करीब आ रही है और ये हमारा कलेक्टर है, देख सकते हैं दोस्तों। तो जब भी आप चेक करेंगे तो इसी तरीके से आपको चेक करना है और कन्फ्यूज़न नहीं रखना है। देख सकते हैं यहाँ पे तो कुछ भी यहाँ पे दोनों तरफ से रीडिंग आपको नहीं बतानी चाहिए, बिल्कुल इसी तरह से देख सकते हैं यहाँ पे। अभी हम जैसे ही बेस में पॉजिटिव लगाएंगे दोस्तों, बेस टू एमीटर में हमारी रीडिंग आनी शुरू हो जाएगी और कलेक्टर से भी रीडिंग आएगी, लेकिन रीडिंग हमारी 500 प्लस आ रही है। और जितने transistor मैंने यहाँ पे चेक किया है वो दोस्तों सभी में 300, 350 और 200 के आसपास में, 100 के आसपास में रीडिंग आ रही थी। तो उसी तरीके से दोस्तों आप इसमें भी अगर देखेंगे तो बेस टू कलेक्टर और एमीटर में, तो इसमें भी हमारी सेम कहानी बनेगी। तो देख सकते हैं यहाँ से कोई भी रीडिंग नहीं आ रही है। तो जब भी आप चेक करेंगे तो रीडिंग हमारी एक तरफ से ही आएगी। ये देखिए दोस्तों चार सौ छियानवे और इसमें भी हमारी चार सौ सतासी अठासी के करीब रीडिंग यहाँ पे आ रही है, ठीक है। और इधर से भी अगर आप नापेंगे तो यहाँ पे कोई भी बीप वगैरह कुछ भी रीडिंग वगैरह नहीं आएगी, देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो दोस्तों ये थी इसकी जानकारी। तो दोस्तों वीडियो आप लोगों के बीच में ये कैसा लगा ये कमेंट में आप लोग ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों अगर अच्छा लगा हो तो बस एक ही बात है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू, जय हिंद।